नमस्ते चात्रों, आज हम फिरी एक बार बिहारी के दोहे को देखेंगे। या अनुरागी चित की गती समुझेई नहीं कोई, जोजों बूडई शाम रंग, त्यों त्यों उजलू होई। और दूसरा है, बड़त बड़त संपती सलिलू, मन सरोजू बड़ि जाए, घटत घटत फिरी ना गटई, बरु समोल कुमहिलाई। समय समय सुन्दर सबय, रूप कुरूप ना कोई, मन की रुची जेती जितै, तित तेती रुची होई। आटवा है, कहई यहई शुती सुम्रत्यो, यहई सयाने लोग, तीन दबावत निस्कहीं पातक राजा रोग। अब यह पांचवा दोहा, इसमी जो खटेन शब्द है, उसका अर्थ में एक बार बता देती हूँ। यह अनुरागी चितकी, अनुरागी मतलब अनुराग प्रेम, अनुरागी प्रेमी, चितकी, चित मतलब मन, गती समुझै, गती का अर्थ है, अंतराल, यह मन की जो इच्छा है, मन का जो चाल है, समुझै, समुझने वाल, नहीं कोई, कोई भी नहीं जो जो बूड़ै शामरंग जो ही बूड़ै का अर्त है डूबना, लीन होना किस में लीन होना, भक्ती में लीन होना किस की भक्ती में शामरंग मतलब शामल वर्णवाला कौन श्री कृष्ण भगवान त्यों त्यों उजलू होई त्यों त्यों ही उजलू उज्वल होई हो जाएगा कवी यहां पर भक्ति के बारे में या कृष्ण गोपिका की प्रेम के बारे में बताते हैं श्री कृष्ण जो भी विक्ति श्री कृष्ण की भक्ति में डूबता है उन विक्तियों का जीवन उज्वल कर देता है कृष्ण भगवान ऐसा कवी यहां पर बता देते हैं या अनुरागी चित की अनुरागी अनुराग प्रेम अनुरागी प्रेमी कवी यहां करते हैं हमें दोसरों के साथ प्यार से प्रेम से या स्नेह की भावना से व्यवहार करना चाहिए सभी को प्यार की दृष्टी से प्रेम की दृष्टी से हमें देखना चाहिए तो क्या हो जाएगा सभी के साथ हम बहुत ही प्यार या स्नेह के साथ व्यवहार करेंगे या स्नेह से देखेंगे या स्नेह की भावना से सब के साथ जीएंगे तो क्या हो जाएगा गती समुझाई नहीं कोई गती मतलब हमारे मन की जो इच्छावों को या हमारे अंतराल को या हमारे जीवन में जो भी मुश्किल आता है जो भी समस्याई आती है उन समस्याई उनको दूर करने के लिए दूसरों की सहायता हमें जरूर मिलेगा अगर हम दूसरों की साथ हमेशा शत्रुता की भावना से या द्वेश की भावना से जियेंगे रहेंगे तो लोग हमसे दूर हट जाते हैं हमारे साथ वे रहने की पसंद नहीं करते हैं या हमारे साथ स्नेह की भावना से रहने की एक इच्छा उन लोगों को नहीं होते या मन की इच्चा हैं उन इच्चावं को जानने के लिए कोई भी हमें नहीं मिलेगा अगर हम दोसरों के साथ द्वेश की भावना से जिएंगे तो गती समुझे नहीं कोई द्वेश से रहेंगे तो अगर हमारे जीवन में कोई भी कष्ट या मुश्किल आएगा तो उन मुश्किलों को दूर करने के लिए हमें दोसरों की सहायता चाहने पर भी हमें सहायता करने के लिए कोई नहीं मिलेगा अगर हम दोसरों से प्यार नहीं करेंगे या दोसरों के साथ स्ने की भावना से नहीं रहेंगे तो इसलिए हमें ऐसा समझना चाहिए कि सभी लोग एक जैसे हैं सभी लोगों के साथ हम मिल जुल कर जीना चाहिए सुने की भावना से प्यार की भावना से रहना चाहिए तबी हमें सहायता करने के लिए लोग मिलेंगे हमारे अंतराल को जानने के लिए हमारे दुख को जानने के लिए जरूर कोई ना कोई मिलेगा उदाहरण के लिए जो जो बूड़ई शामरंग उदाहरण के लिए कृष्णा और गोपिका का प्रेम जिस तरह से गोपिकास्त्रियां श्री कृष्ण की भक्ती में डूबते जाते हैं श्री कृष्ण क्या करता है उन गोपिकास्त्रियों का जो इच्छाएं है या उनका जीवन है उसे पावन कर देता है उनकी इच्छावों को वे पूर्ण कर देते हैं श्री कृष्ण भगवान जो जो बुड़ई शाम रंग बुड़ई डूबना लीन होना तलीन होना हमें श्री कृष्ण की भगवान हमारे भविश्य को अमारे जीवन को उज्वल कर देंगे ऐसा यहाँ पर कभी कहते हैं फिर एक बार कर देती हूँ अनुरागी चित की गति समुझेई नहीं कोई अनुरागी हम दोसरों के साथ मिल जुलकर या स्ने की भवना से ना रहेंगे तो हमारे अंतराल को हमारे चित को जानने वाला कोई भी नहीं मिलेगा अगर हम दोसरों से स्ने की भवना से रहेंगे तो हमारे कस्ट को हमारे मन की दुख को समझने के लिए जरूर कोई ना कोई मिलेगा उसी तर भगवान श्रे क्रिष्ण से हम भक्ती में डूप दे जायेंगे तो वे हमारे भक्ती से प्रसन्न होकर हमारे भविश्य को हमारे जीवन को वे पावन कर देंगे उज्वल कर देंगे इपैरेग्राफले इकवी हेलेर वन्तदो क्रिष्ण मत्तो गोपीकास्त्रियर प्रेमद जत्तिगे इनहेल्टारे अनुरागी अंठेलदरे प्रेमी अन्दरे नाव यल्लर जत्ते प्रेति अतवस्नेह भावनींद यल्लरू वंदे यल्लर जत्ते नाव आत्मीयती इंद उन्दे मनसिनींद बदुक्त बेकु अबगे नाक्ततते नमीगे उसह नम्म कस्टकालदल्ली सहाय माडलिके जनरु खंडित बरततरे नाव इतरर रजते द्वेश दिंद अथवा वैरत्तो दिंद बदुक्त आइदरे ये नाक्ततते जनरु नम्मन्न दूरेड़तरे नाव येनु कोड़त्ते वो जनरीगे अध नमिगू वापस सिगततते नाव परीतियन कोड्टरे वापस नमिगे बदलागी परीती सिग्ववान्थतु वंधСТद्दु उंधु येले नाव जनरु जनरन द्वेशिस्वांथत्दु तानु तणनदु अञ्वा ननुवांदु स्वार्तईयट कोलवान्थ तनकी ऊळ अधू येनाग्त दे नम्मन अवनत्य कड़ेगे तोगोंड होक्त दे हागागी यल्लर जत्ती प्रीती सहबाल्वे अतोव स्नेह इदरिंद बदुक्ता इदरे नम्मकस्टकालदल्ली नमिय सहायवन्न माड़िके अतोव नम्म दोखवन्न अरितुकुल्लिके जनरु खंडिता सिक्के सिक्तारे उदाहरनेगे क्रिश्ण मत्तो गोपिकास्त्रियर प्रीती गोपिकास्त्रियरू श्रीकृष्ण नन्न अनन्यवागी प्रेमी सिद्रू, आवननन्न भक्ती इन्द बजी सिद्रू, पोजी सिद्रू, हागागी श्रीकृष्ण गोपिकास्त्रियरा भक्ती गे मेच्ची अवर उन्द जीवन वन्न पावन गुळिस्ताने, आवर भक्ती अवर भविश्यवन्ना उज्वल गुडिस्ताने। नाव श्री कृष्णना भग्ति यल्ली हेच्चु हेच्चु तल्लीन आक्ता होदा हागी ये श्री कृष्णना नम्म भविश्यवन्ना उज्वल गुडिस्तानें थेली इल्ली बिहारी लालोरू हेलेर वांततुद। यहाँ पर कवी ने फिर एक बार अहंकार के बारे में बताया है उन्होंने संपत्ती को पानी के रूप में चित्रित किया है और मन को सरोज के रूप में या कमल के रूप में चित्रित किया है बड़त बड़त बड़ना ज्यादा होना संपती सलिलू संपती रूपी संपती मतलब धन सलिलू सलिलू मतलब पानी सलिल का अर्त है पानी यह संस्कृत शब्द है मन सरोजू सरोजू मतलब कमल या लोटस बड़ी जाई बड़ता जाता है घटत घटत घट ना कम हो न फिरी ना घटै फिर ना घटै फिर कभी भी घट नहीं सकता कभी भी कम नहीं हो सकता बरू समूल कुम हिलाई बरू लेकिन समूल सामूल या जड सहित कुम हिलाई कारते हैं सूक जाना या मुर्जा जाना कवी यहाँ पर अहंकर के बारे में करते हैं जब मनश की जीवन में संपती रूपी पानी बढ़ने से बढ़ती जाने से क्या हो जाता है मन में या सरोज रूपी मन कमल रूपी मन में अहंकर भी बढ़ता जाता है बढ़त बढ़त संपती सलिलू संपती रूपी पानी बढ़ने से मन रूपी कमल वह भी बढ़ता जाता है वह भी खिलता जाता है मन जो कमल रूपी मन है वह भी खिलता जाता है घटत घटत फीरी ना घटाई लेकिन जब एक बार जो संपती है वह कोई शाश्वत नहीं है एक ना एक दिन संपती वह कम होता जाता है सर्वनाश हो जाता है तब क्या हो हमारे पास रह जाता है घटत घटत जब संपती घटता जाता है फीरी ना घटाई अहंकार कम नहीं होता जब संपती हमारे पास थी या धन हमारे पास था तब मन में अहंकार भी बढ़ता गया लेकिन एक दिन जब धन कम होता जाता है नाश होता जाता है तो मन में जो अहंकार है वह तो कम नहीं होता वह घटत या वह नहीं घटत तो क्या हो जाता है बरू समूल बरू करते है लेकिन सामूल जड सहीत वह मुर्जा जाता है सूक जाता है जब संपत्ती रूपी पानी बढ़ने से मनश के मन में अहंकार कमल रूपी जो अहंकार है वह भी खिलता जाता है बढ़ता जाता है जब उसके पास संपत्ती थी तो उसने किसी की सहायता नहीं की सब लोगों से वह दूर रह गया लोग उससे दूर हट गये उसे कुछ भी दिखाई नहीं देता अहंकार के कारण हाथ में धन था इसलिए वह धन के धन से पागल हो गया था इस पागलपन के कारण इस अहंकार के कारण लोग भी उससे दूर हो गये भगवान ने भी उन पर अपनी कृपा नहीं दिखाई तो एक दिन क्या हो जाता है? वह संपत्ती नाश हो जाता है समय वैसा ही नहीं रहता जब एक बार आमीर हो गया तो दूसरी बार कुछ समय के बाद वह गरीब भी हो सकता है परिस्तिती के कारण, वातावरण के कारण इसलिए जब वह संपत्ती कम होती जाती है तो मन में जो पहले का अहंकारता वह कम नहीं होता वह वैसे ही रह जाता है उस तरह के विक्ति का जीवन कभी करते हैं उस तरह के संपत्ती नाश हो जाने से अहंकार मात्र रह जाने से क्या होता है? वह व्यक्ति जड सहित सुक जाता है, मुर्जा जाता है उसके पास ना संपत्ति रहती, ना लोग उसके पास हैं, ना भगवान भी उन पर कृपा दिखाते हैं सिर्फ अहंकार ही रख जाता है, सिर्फ अहंकार सहित व्यक्ति अपने अवनती के उपर जाता है इल्ली कवी हेलिर वन्त दो अहंकारद बग्गे इल्ली कवी संपत्तन्न अंदरे हनवन्न अदन्न नीरिगे होलिसी दारे मत्तो मनसन्न अथवा मनसिनल्ली इर्वन्त हा अहंकारवन्न अदन्न सरोज अन्तेलितरे तावरेय हु, कमलदः हु, अदिक्ये होलीसी हेलिदरे कवि हेल वंतततो, मनुश्यन जीवनदल्ली समपत्तेम्ब नीरु जास्तियाक्ता होदा हागे मनसीनल्ली अहांकार वेंब कमलई येनिदे, अधु अरल्ता होगत दे अंधरे मनसिनले अहांकार जास्त्याक्ता होपता इर्थते अवगा अवनले हणा इदे बेकादस्टु आधरू कुड अवने यारीगो सहाय वन्न Patient यारीगो दानना वन्न माडू दिल्ल खेवल तन्न स्वार्त वन्न मात्र नोड कोल्ता इर्थताने आगागी जनरु कुड अवनिंद दूरैर खांगर फंद दोगा, जनरु अवनिंद दीर्व नेक्से terrवरों 1.8 नीर्व करगी होँदाख यbrig नायक्तते गटत्त फिरीना गटई 1.9 नीर्व शाष्वताअल्ल, आहनवेनु शाष्वताअल्द उंदल्लों ऋंदधू देवस करगी होग्तplate अधु नाशा आख्त दे, कडिमे आख्त दे, आ हनवेंब नीरियनिदे, कडिमे आख्ता होदा हागे ये, मनसिनल्ले इर्वंतह अहंकार मात्रा कडिमे आखुदिल्ल, अधु हागी उल्कोल्तत दे, अन्तह वेक्तिय जीवन, हेगे, बुडसहीत बाडि होदा, तावरिय आने, अन्तह वेक्ति, यावदक्कू प्रयोजन इल्ला, हागागी अहंकारा मनुष्यनिगे, यावत्तो उल्ले दल्ल, अधु अवननन्न, अवनत्तिय कडिके, तगुण्ड होग्वंत्त दु, इले, नियो तावरिय गिडवन्न नोडिर बोदो, तावरिय गिडक्के अधु जास्तियाग्वंत्त दु, नीरिंद वरगी, अरलि निन्तन्था तावरे, अधि यावत्तो उल्ल, नीरन वलगी बोदिल, उन्त वेले, आ तावरिय गिड़के, नाउ नीर हाकते, इद्रे, ये नाक्ततते, वन्त दिवस, तावरिय गिड़, वनगी होग्ततते, वनगी होद्रू सहा, केलगे बरोधिल, अन्त अह तावरिय गिड़, वुडसहित, बाडी होग्ततते, वनगी होग्ततते, अधु प्रयोचन इल्ल, हागी ये अहंकार कुड, संपत्तिद्धाग, यारन्नू नाउ परिगणिस्लिल, यल्लरन्नू द्वेशदिन्द यारन्नू परिद्धिसलिल, यारिगू सहा, यवन नाम आडलिल, हागागी यारू नम्म हत्र सुल्योदिल, देवर वंदु क्रिपेगु नाउ पात्र रागोदिल, कोनेगे नम्मली उळी वन्ततत्दु, उन्दु दिन आ संपत्त्तु करगी होग्ततते, अवग नम्मली समय सुन्दर सबई, रूप कुरूप ना कोई, मन की रुची जेती जितै, तित तेती रुची होई, इस पैरग्राफ में या इस दोहे में बिहारी लाल ने समय और आउशकता के अनुसार, मनुष के जो रुची है वोह बदलता जाता है, ऐसा यहां पर कहते हैं, समय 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 ताइम सुन्दर सबई, सबई मतलब सब सुन्दर दिखता है, रूप कुरूप ना कोई, वहां पर कोई कुरूप या रूप ऐसा नहीं होता, मन की रुची जेती जितै, रुची पसंद जेती जितनी जितै होती है, उतनी ही हमारी पसंद भी होती है, कि समय के अनुसार और आउशकता के अनुसार किसी भी वस्तो की या किसी भी चीज की मूल्य या कीमत बढ़ती है अथवा माहत्व बढ़ती है या घटती है कि वह रपशती है उदाहर जरन के लिए अगर हमें एक किसी बी एक चीज की भाएक ज़रहा है तो वह art चीज कुरूप होने पर भी हमारे आंके लिए लोह बिखता है क्यों स्वाइधा हैं कि वह हमें चाहिए उसके आउशकता हमें है अगर हमें किसी भी चीज के आउशकता नहीं है लेकिन वह चीज सुन्द कुरूप होने पर भी या सुन्दर होने पर भी अगर हमें किसी भी चीज के आवशकता नहीं है तो वह चीज सुन्दर होने पर भी हमारे आंखों के लिए वह नहीं दिखता हमारे आंखों के लिए वह कुरूप दिखता है क्यों कुरूप दिखता है क्योंकि उस चीज के आवशकता हमें नहीं है इसलिए यहाँ पर कभी बिहारी लाल करते हैं कि मनश्य के आवशकता के अनुसार और समय के अनुसार परिस्तिती के अनुसार किसी भी चीज की मूल्य महत्व कम होती है या बढ़ती है समय के अनुसार आवशकता के अनुसार वस्तों के खीमत या महत्व कम होता है या बढ़ता है रूप कुरूप ना कोई वहाँ पर कोई रूप या कुरूप नहीं दिखता इल्ली कवी इपैरेग्रफल्ली हेलिदारे समय के अनुसार वागी मत्तु मनुष्यन आवशकतेगी अनुसार वागी यावधी वंदू वस्तों वीना मौल्य अथवा महत्वा हेच्चा आगवंत द्दू अथवा कडिमे आगवंत द्दू उधारणिंगे नमिगे यावधी वंदू वस्तों वीना अगत्याईदे तुम्ब आवशकतेगी इदे अन्ता संदर बदल्ली आवश्तों कुरूप वागी द्रूसह येन नम्मकणिगी इन काणिस्तते यदों सुन्दर वागी काणिस्तते याक्यें थेलिदरे अधु नम नमिगे इरुव कारण अधु नम्मकणिगे सुन्दर वागी काणिस्तते यावधी वंदू वस्तों वीना अवशकते नमिगे इल्ला अंता संदर बदल्ली आवस्तों सुन्दर वागी द्रूसह निजवागी सुन्दर वागी दे सुन्दर वागी द्रूसह नम्मकणिगे अधु झाणिसोधिल्ला, या कि नम्म कञ्णिक यदु, केट्टदा काणिस्थदे कुरूप वागी काणिस्थदे, या केंत्खेन त्यल्दरे आवस्त्ďु विना आवशकते नमिंगी इल्ड अधर आगत्य नमिगी इल्लदे इरुवद रिंद, अधु नमी कुरूपवागी काणिस वन्तदू, अधिके इल्ली कवी हेलिर वन्तदू, समयक्की अनुसारवागी मत्तो, मनुष्यन अवशकतेगे अनुसारवागी, याउदे वंद वस्तुविना मौल्य हेच्चाग वन् तीन दबावत निसक हैं, पात्तक राजा, रोग, कहाई यहाई, कहते हैं, कहय कारते हैं, कहते हैं, यहै यह कहते हैं, कौन कहते हैं? शुति मतलब वेद पुराण सुम्रत्यों सुम्रत्यों मतलब स्मृतिया यहाई यही कवते हैं सयाने लोग सयाने ज्ञानी लोग तीन दबावत तीन विचार दबाते हैं किसको दबाते हैं निसक कहीं कारते हैं निर्बल या अशकतों को पातक राजा और रोग पातक पाप कृत्य करने वाले लोग या पापी लोग और राजा रोग कहते हैं यह कहते हैं कौन कहते हैं शॅति मतलब वेद पुराणों में यही बताया गया है और सम्रत्यों में भी यही बताया गया है या कहा गया है और सयाने लोग ज्ञानी लोगों ने भी यही बताया है कि तीन दबावत तीन विचार है तीन विचार क्या क्या विचार पातक लोग राजा और रोग किसको दबाते हैं निसकही को निर्बलों को अशक्तों को या वीक वेक्ति हैं उनको दबाते हैं यह तीन विचार उदारन के लिए पातक वेक्ति पाप कार्य करता है या दोसरों की खून करके उसका आरोप उस खून का आरोप वह किस पर डालता है जो अशक्त है निर्बल है दुर्बल है शरीर से अशक्त या मन से अशक्त या धन से अशक्त उस वेक्ति पर जो पातक वेक्ति है पाप कार्य या पाप कृत्य करके उनका जो आरोप है उस आरोप को वह आसानी से निर्बल वेक्ती पर डाल देता है और वह भागता है उससे बचाव हो जाता है राजा भी क्या करता है राजा भी कर डालता है किस पर कर डालता है जो अशक्त लोग है उस पर या उन लोगों पर वह ज्यादा ज्यादा कर डालता है और उन लोगों से वह आसानी से कर लेता है और रोग ये रोग भी किसको हमेशा सताता है जो शरीर से दुरबल, मन से दुरबल या धन से दुरबल उन लोगों पर यह रोग भी आता है या रोग भी इन दुर्बलों को अशक्त वेक्टियों को हमेशा सताता रहता है अगर दुर्बल वेक्टी को कोई रोग आ जाए तो उस रोग को दूर करने के लिए उसके पास आर्थिक वेवस्ता या धन वह नहीं रहता इसलिए यहां पर बताया गया है वेद पुरानों में भी सुनुतियों में भी या ज्ञानी लोगों ने भी यहीं बताया है कि फातक राजा और रोग ये तीन विचार निर्बलों को दबाते हैं इसलिए हमे कवीबी निर्बल नहीं बन्ना चाहिए हमेश सद्रड या सशक्त या सबल होना चाहिए तब दूसरे लोग हमपर अपना दबाव नहीं डालते इल्ली एन हेलिर्वन्त द्दू? शुद्ती, शुद्ती अंथेल्दरे वेध पुराणगलल्ली सुम्रत्त्यों थेल्दरे स्मृत्ती गळलल्ली हागे ये सयाने लोग ज्ञानिगलु, बुद्धिवन्त जनरु अथवर्षिमनिगलु कुड इदन्ने हेलिर्वन्त वेकीरु अवरन्न मानसिकवागी वेक, क्षीनवागीरु अथवा शरीरदल्ली वीक, अथवा हनदल्ली वीक, इन्तहा इअशक्तरु यारिद्दरे, दुर्बलरु यारिद्दरे, अवर मेले तम्म दब्बालिके ना नडिस्त बंधिदे अंथेली, इविशेगलल्ली आड़ बार्दू, यावदू केट्टदू, अंतेली नाव हेल्थेव, अन्तहा केट्टकारिगलन्न माडि, आ कार्यद उन्दू आरोप येनिदे, दोशारोपने, अधन्न, इपाप्पी, यार मेले हाक्तने, यारू दुर्बलर रुद्धार, यारू वीकिद्धार, अंतव अंतवर मेले, इपाप्पी, तानुमाडिदा, पापकृत्तियगल, आरोपवन्न, सुलबदल्ली, इदुर्बलर मेले हाक्की वेड़तने, अवर वधिक्के, बलियाक्तर, अवरिगे अधनिंद तप्पिसिकोल्डिके, साध्या, आगोधिल्ल, कारण, अवरू वीकाद, का अवनु तम्म, तानुमाडिदा, पापकृत्तियगल, आरोपवन्न, हाक्कि बिड़तने, सुलबदल्ली, कूड, हेच्चु तेरिगे इन्न, यार इंद वसुलि माड़तने, सद्रिडर जन्रिंद वसुलि माड़िके, आवन इंद साध्यागुदिल, पापद वर यार इद कस्टपट्ट्टु, तेरिगी इन्न, कोडबेका आग्त दे, अवरिग अधरिंद तप्पिसिकोल्लिक्कु, साध्या आगुदिल, सशक्तर आगिरूदिल, आगे, मूर नेदु, रोग, इई रोग कुड, हेच्चागी, सताइस्वन्त द्दु, यार नन्न, यारु मानसिक रोग वागी, शरीरव दल्ली, मत्तु, हनदल्ली, गट्टि इल्वो, सद्रडवागी, रोधिल्व, अन्तवरिगे, इरोग कुड, आगा, आगा, बर्त्ता आयर्त्त दे, रोग बंदरे, आ रोग वन्न, दूरमाडवन्थ, उन्दु, शक्ति, अवरल्ली, इरोधिल्ला, पात्तवा, आर्तिकवयोस, देवरल्ली, चन्नागी, रोधिल्ल, हागागी, इमूरु विचारगलु, पात्तक, अन्रे, पाप्पी, मत्तु, राज, हागे, रोग, इवुगलु, इमूरु विचारगलु, इदुर्बलर मेले, तम्म, दब्बाली, केन, नडिसकोंडो, बं इनमें जो प्रश्न है, उन प्रश्नों का उतर, किस वस्तु को पाकर मनश्य उनमत होता है, धन को पाकर या संपत्ती को पाकर मनश्य उनमत होता है दूसरा प्रश्न, भगवान कब प्रसन होते हैं, भगवान सचे भक्ती से प्रसन होते हैं, थीसरा प्रश्न, बांसुरी किस रंग की है, बांसुरी हरे रंग की है चावता प्रश्ण प्रेमी चित कब उजला होता है प्रेमी चित भगवान की भक्ती में डूब कर उजला होता है और वस्तुयें कब सुन्दर प्रतीत होती है वस्तुयें कब सुन्दर यहाँ पर है उतर समाई और आउशकता के अनुसार सब वस्तुयें सुन्दर दिखती है और सेवेंथ वन पातक राजा और रोग किसे दबाते हैं पातक राजा और रोग निसकही या दुर्बलों को या निर्बलों को या अशकतों को दबाते हैं और एक प्रश्न है यहाँ पर संपती रूपी सलिल के बढ़ने का क्या परिणाम होता है संपती रूपी सलिल यहाँ पर है उतर संपती रूपी सलिल के बढ़ने से मन में जो मन में जो अहंकार रूपी कमल या कमल रूपी अहंकार वह बढ़ता जाता है ये मन को यहाँ पर कमल ऐसा बताया है कवी ने अथवा अहंकार को कमल बताया है इसलिए आंसर क्या हुआ उतर क्या हुआ संपत्ती रूपी सलिल के बढ़ने से मन में अहंकार या कमल रूपी अहंकार बढ़ता जाता है आगे के जो प्रश्ण है उन प्रश्णों का उतर में नोर्स के द्वारा आपको दे दूंगी धन्यवाद